नमस्कार दोस्तों, welcome to one day exam classes. देखिए, रेलवे group D के एग्जाम में साइंस के काफ़ी ढेर सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए आज हम आपको रेलवे द्वारा पूछे गए पिछले सालों में साइंस के 30 महत्वपूर्ण क्वेश्चन कराने जा रहे हैं। ये हमारा चौथा पार्ट है। इसके पहले हमने आपको Science स्पेशल के तीन वीडियोज करा चुके हैं, जिसे आप लोग प्ले स्टोर में जाकर के वहाँ पर से देख लीजिएगा। अगर आप लोग रेलवे group d 2021 की मन से तैयारी कर रहे हैं तो इन 30 क्वेश्चन में से कम से कम आप लोग 25 क्वेश्चन तक सही करने का प्रयास कीजिएगा। आज का पहला क्वेश्चन है, रदरफोर्ड परमाणु मॉडल के अनुसार इलेक्ट्रॉन किस पथ में नाभिक के चारों ओर घूमते हैं? वृत्ताकार पथ में, रेडियल पथ में, रेखीय पथ में या फिर दीर्घ वृत्ताकार पथ में? तो सबसे पहले एक बार आप लोग लगाने का प्रयास कीजिए। देखिए, रदरफोर्ड ने 1911 में अपने एक परमाणु का मॉडल प्रस्तुत किया था। तो इस परमाणु के मॉडल में उन्होंने प्रयोग किया था सोने की पन्नी के ऊपर अल्फा कणों की बमबारी की। तो अल्फा कण पर पॉजिटिव चार्ज होता है, जबकि परमाणु के नाभिक के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स होते हैं, तो प्रोटॉन पर पॉजिटिव चार्ज होता है, जबकि न्यूट्रॉन में कोई भी चार्ज नहीं होता। इसलिए जब अल्फा कण परमाणु के नाभिक के बिल्कुल बीचों बीच जाकर के टकराया तो लौट करके वापस आ गया, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज में विकर्षण होता है, आकर्षण नहीं होता, विकर्षण होता है। अब नेक्स्ट किरण जब ऊपर से थोड़ी गई, ये थोड़ी सी विक्षेपित हो गई। इसका अर्थ ये निकाला गया कि परमाणु का नाभिक जो है वो परमाणु की तुलना में काफ़ी छोटा है। और नेक्स्ट किरण थोड़े ऊपर से डाली गई तो ये बिल्कुल सीधे निकल गई। इससे ये अनुमान लगाया गया परमाणु का अधिकांश भाग जो है वो खोखला है। और इस प्रयोग से एक बात और निकल कर सामने आई कि रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल के अनुसार इलेक्ट्रॉन जो है वो वृत्ताकार पथ पे नाभिक के चारों ओर घूमते हैं। जो वृत्ताकार पथ पे घूमते हैं इन्हीं को हम लोग कक्षा कहते हैं। इसलिए इसका सही ऑप्शन कौन सा होगा? पहला वाला ऑप्शन इसका सही ऑप्शन होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर आए हो तो नीचे आपको लाल रंग की सब्सक्राइब के बटन दिखेगी, उस दबा कर लाल से काली कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो है वो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। दूसरा क्वेश्चन है, किसके अणुओं के बीच में आकर्षण बल जो होता है अधिकतम होता है? गैस, द्रव, ठोस या फिर द्रव और गैस दोनों? इसका सही ऑप्शन होगा ठोस। देखिए, ठोस के जो कण होते हैं वो काफ़ी पास पास में होंगे, आपने देखा होगा। पास पास में इसीलिए होते हैं क्योंकि उनके अणुओं के बीच में आकर्षण बल जो होता है वो अधिकतम होता है। द्रव की बात करेंगे तो द्रव के जो कण होते हैं थोड़ा दूर दूर होते हैं ठोसों की अपेक्षा, और गैस के तो काफ़ी दूर दूर होते हैं, तो गैस के अणुओं के बीच में आकर्षण बल जो होता है वो न्यूनतम होता है और ठोस के अधिकतम होता है, इसलिए डी वाला ऑप्शन जो होगा वो सही ऑप्शन होगा। देखिए, तीसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बहुपरमाणुविक है? देखिए, एक, एक परमाणुविक होता है, दूसरा दो ही परमाणुविक होता है। जब दो परमाणु से ऊपर हो जाते हैं तो हम लोग इन्हें बहुपरमाणुविक कहते हैं। जैसे नाइट्रोजन जो है वो दो परमाणुओं से मिल करके N2 बनाता है, तो N2 क्या हो गया? एक द्विपरमाणुविक हो गया। क्लोरीन क्या बनाता है? Cl2 बनाता है, मतलब ये द्विपरमाणुविक है। हाइड्रोजन H2 बनाता है, तो ये हो गया आपका द्विपरमाणुविक। सल्फर की बात करेंगे तो सल्फर S8 बनाता है, तो दो से अधिक हो गए तो ये पॉलीएटॉमिक बनाता है, S8 बनाता है। इसलिए कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा इसका? डी वाला ऑप्शन जो होगा वो सही ऑप्शन होगा।
चौथा क्वेश्चन है, एक गतिमान कार अपने प्रारंभिक वेग से चार गुना वेग प्राप्त करती है, इस प्रक्रिया के दौरान उसकी स्थिति ऊर्जा में क्या परिवर्तन होता है? तो ये चार ऑप्शन है, चारों ऑप्शन को पढ़िए और इसमें से आपको कौन सा ऑप्शन सही लग रहा है उसका चुनाव कीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक अवश्य कीजिएगा। देखिए यहाँ पर आपसे स्थिति ऊर्जा की बात की है, पोटेंशियल एनर्जी की बात की है, तो पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला होता है एम जी एच। एम क्या होता है? मास होता है, जी क्या होता है? ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, एच क्या होता है? हाइट होती है। तो यहाँ पर क्या किया है? आरंभिक वेग को चार गुना किया है। तो पोटेंशियल एनर्जी के फार्मूला में वेग तो कहीं पर आता नहीं है, इसलिए स्थिर रहती है, कोई भी परिवर्तन नहीं होगा स्थिति ऊर्जा में। तो कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा? तीसरा वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा, क्योंकि इसके फार्मूले में वेग तो आता नहीं है, इसलिए कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। पांचवा क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ठीक है, चारों को पढ़िए और बताइए इसमें से आधुनिक आवर्त सारणी के बारे में कौन सा कथन आपको गलत लग रहा है। इसका सही ऑप्शन होगा डी वाला ऑप्शन, आवर्त एक में केवल एक ही तत्व है। आपने पीरियडिक टेबल देखा होगा तो आवर्त एक में पहले यहाँ पर आपको हाइड्रोजन मिलेगा और लास्ट में आपको बिल्कुल यहाँ पर हीलियम मिलेगा। तो पहले आवर्त में आपको दो तत्व देखने को मिलेंगे, जबकि ये कह रहा है एक तत्व, जो डी वाला ऑप्शन जो है वो गलत ऑप्शन है। देखिए आवर्त सारणी में सात आपके आवर्त पाए जाते हैं, तो पहले में दो होते हैं, दूसरे में आठ, तीसरे में आठ, इसके बाद अठारह, अठारह, बत्तीस, बत्तीस, इस प्रकार से आप लोग याद कर लीजिए। तो पहले आवर्त में दो होंगे और ये कह रहा है एक होंगे, दूसरे में आठ, तीसरे में आठ, चौथे और पांचवें में अठारह, अठारह, इसके बाद बत्तीस, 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 बत्तीस इसलिए हो जाते हैं क्योंकि इसमें लेंथेनाइड तत्व हो जाते हैं और इसमें एक्टिनाइड तत्व हो जाते हैं, तो इसलिए डी वाला ऑप्शन जो होगा वो बिल्कुल गलत ऑप्शन होगा। छठवां क्वेश्चन है, सर्वात्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक कैपिटल जी का आपको एसआई मात्रक बताना है। तो एसआई मात्रक आप याद तो कर नहीं सकते हैं, तो किसी फार्मूले में देखिए कि कैपिटल जी का प्रयोग हुआ है कि नहीं। तो आपने एक फोर्स का फार्मूला पढ़ा होगा, एफ बराबर G M one M two upon R square आपने पढ़ा होगा। तो यहाँ पर क्या होता है, जब दो पिंडों के बीच में आकर्षण बल लगता है, फोर्स लगता है, तो इस फार्मूले का आप लोग यूज करते हैं। तो यहाँ पर से जी का मान आप लोग निकालिए, जी बराबर क्या निकलेगा, F into R square upon M one into M two, ये निकलेगा। तो यहाँ पर से आप देखिए फोर्स की यूनिट कितनी होती है, न्यूटन होती है। आर क्या है, आर जो है वो रेडियस है, तो आर क्या होगा, मीटर स्क्वायर होगा, न्यूटन मीटर स्क्वायर। और नीचे मास है, मास किसमें होता है, केजी में होता है, और केजी ऊपर जाएगा तो दो केजी होंगे नीचे तो माइनस टू हो जाएगा। तो newton metre square upon KG square ये इसकी यूनिट होगी। तो किस ऑप्शन में आपको दिख रहा है, तो लास्ट वाले ऑप्शन में आपको दिख रहा है, इसलिए कौन सा ऑप्शन सही होगा, लास्ट वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। देखिए एसआई मात्रक निकालने के लिए आपको फार्मूला याद होगा, तभी आप लोग ढेर सारे एसआई मात्रक को आसानी से निकाल सकते हैं। सातवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वसा अम्ल से साबुन नहीं बनता है। ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं।
इसका सही ऑप्शन होगा बी वाला ऑप्शन। ब्यूटरिक अम्ल जो है इससे साबुन नहीं बनता है, बाकी तीनों से बनता है। देखिए ओलिक अम्ल का फार्मूला होता है सी सत्रह एच तैंतीस सी डबल ओ एच, ठीक है, ये ओलिक अम्ल का फार्मूला है। और पामिटिक अम्ल का फार्मूला क्या होता है? सी पंद्रह एच इकतीस सी डबल ओ एच, ठीक है। इसके बाद स्टायरिक अम्ल का फार्मूला होता है सी सत्रह एच पैंतीस सी डबल ओ एच। देखिए साबुन आपने देखा होगा, नहाने का साबुन अलग होता है और कपड़े धोने का साबुन अलग होता है। अगर हम लोग इसकी क्रिया कर लेते हैं एन ओ एच से, तो यहाँ पर एच की जगह पर एन ए जुड़ जाएगा और पानी अलग हो जाएगा। तो ये साबुन जो बन जाएगा, जो सोडियम से साबुन बनेगा वो कपड़े वाला साबुन होगा। कपड़े धोने के लिए साबुन जो इस्तेमाल करते हैं हम लोग, कठोर साबुन का उपयोग करते हैं। अगर हम लोग को नहाने वाला साबुन बनाना है तो हम लोग पोटेशियम हाइड्रोक्साइड से क्रिया कराएंगे, तो यहाँ पर के जुड़ जाएगा और पानी अलग हो जाएगा। तो ये के का प्रयोग जब करेंगे, पोटेशियम का प्रयोग करेंगे, तो ये मुलायम साबुन होता है। जैसे दाढ़ी बनाने में, नहाने में हम लोग मुलायम साबुन का प्रयोग करते हैं। तो ये फार्मूले का यूज करते हैं, ओलिक अम्ल का, पामिटिक अम्ल का, स्टारिक अम्ल का, तब जाकर कहीं साबुन बनता है, ठीक है। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा? बी वाला ऑप्शन जो है वो इसका सही ऑप्शन होगा। ये साबुन नहीं बनाता, बाकी ये तीनों जो फैटी एसिड है ये साबुन बनाते हैं। आठवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अच्छे सुचालक का उदाहरण है? हीरा, कागज, रबड़ और तांबा। तो सुचालक की बात करेंगे तो जिसमें उष्मा जा सकती है या फिर जिसमें चार्ज जा सकता है, विद्युत जा सकती है, तो हीरा क्या होता है? ये कुचालक होता है। और आपसे पूछा है अच्छे सुचालक की, तो सुचालक की बात करेंगे तो तांबा जो होता है वो विद्युत का बहुत ही अच्छा सुचालक है। आपने देखा होगा घर की जो वायरिंग होती है उसमें तांबे के तार का इस्तेमाल किया जाता है। हीरा जो होता है वो कार्बन का अपर रूप होता है और ये क्या होता है? कुचालक होता है। जबकि अगर ग्रेफाइट यहीं पर लिखता तो ग्रेफाइट जो होता है वो विद्युत का सुचालक होता है। कागज क्या है? कुचालक है। रबड़ कुचालक है। तो अच्छा सुचालक कौन सा है? तांबा इसका सही ऑप्शन होगा। नौवां क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए आपको क्षार का रंग कैसा होता है ये आपको डिसाइड करना है चारों ऑप्शन को देख करके। यहाँ पर देखिए फिनोप्थिलीन की चर्चा की है और मिथाइल ऑरेंज की चर्चा की है। ये दोनों क्या होते हैं? अम्ल और बेस के सूचक होते हैं। जैसे आपने लिटमस पेपर पढ़ा होगा वैसे फिनोप्थिलीन और मिथाइल ऑरेंज भी होते हैं। तो इसका सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन होगा? पहले आप लोग चारों ऑप्शन को पढ़ लीजिए। इसका सही ऑप्शन होगा पहला वाला ऑप्शन। देखिए फिनोप्थिलीन के साथ में फिनोप्थिलीन का विलयन है, अगर आप उसमें क्षार डाल देंगे तो उसका रंग गुलाबी हो जाएगा। अगर गुलाबी रंग हो गया तो ये क्षार होगा, ठीक है। आपको पता नहीं है क्षार है कि एसिड है, तो आपने फिनोप्थिलीन के साथ में डाल दिया तो इसका रंग गुलाबी हो जाएगा। और मिथाइल ऑरेंज भी अम्ल और क्षार का सूचक होता है, जो क्षार को डालने पर यह पीला पड़ जाएगा। अगर पीला पड़ गया तो ये क्षार होगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? ए वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। दसवां क्वेश्चन है, एक अवतल लेंस की फोकस दूरी आपको 15 सेंटीमीटर दे रखी है। यदि वस्तु को लेंस से 30 मीटर की दूरी पर रखा जाए तो प्रतिबिंब की दूरी आपको ज्ञात करनी है। तो कैसे करेंगे आप? आपने लेंस का फार्मूला पढ़ा होगा फोकस दूरी निकालने के लिए, तो वन बाई एफ बराबर one by V minus one by U, ये फार्मूला होता है, आपने पढ़ा होगा। लेंस में यहाँ पर माइनस होता है, जबकि अगर दर्पण की बात करेंगे तो यहाँ पर प्लस होता है। इन दोनों बातों पर आप ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर आपको अवतल लेंस की फोकस दूरी 15 दे रखी है, तो फोकस दूरी जो अवतल लेंस की होती है वो माइनस में होती है, आपको ध्यान रखना है। उत्तल लेंस की पॉजिटिव में होती है और अवतल लेंस की नेगेटिव में होती है। और वी तो आपको निकालना है, प्रतिबिंब की दूरी जो है ये आपको निकालना है। जबकि यू की बात करेंगे तो वस्तु जो है हमेशा लेफ्ट साइड में रखी जाती है और लेफ्ट साइड की दूरियां जो होती हैं वो किस में नापी जाती है, माइनस में नापी जाती हैं। तो यहाँ पर माइनस करेंगे तो ये प्लस हो जाएगा और इसका मान आप यहाँ पर रख दीजिए तीस। तब वन बाई वी अगर आपको निकालना है तो माइनस वन बाई पंद्रह और माइनस वन बाई तीस यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। एलसीएम लेंगे तो तीस आ जाएगा, पंद्रह दूना तीस और तीस इक्यानम तीस, तो माइनस का वन बाई टेन आएगा, तो वी बराबर माइनस टेन निकल कर आएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? बी वाला ऑप्शन जो होगा वो सही ऑप्शन होगा, ठीक है। तो इसका बी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, किसकी कमी स्कर्वी का कारण बनती है? Vitamin K, vitamin D, vitamin C, vitamin A. इसका सही ऑप्शन होगा विटामिन सी। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी नामक रोग होता है जिससे मसूड़ों से खून आने लगता है। और विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है स्कार्बिक एसिड, ठीक है, याद कर लीजिएगा। तो कैसे आप इसे दूर कर सकते हैं? तो विटामिन सी जो होता है वो खट्टे फलों में पाया जाता है, जैसे कि नींबू हो गया आपका, संतरा हो गया। इसका सेवन अगर आप लगातार करेंगे तो आपको स्कर्वी नामक रोग नहीं होगा। विटामिन के की बात करते हैं तो विटामिन के का नाम होता है फिलेक्यूनोन, इसका रासायनिक नाम है। और विटामिन के की कमी से शरीर में रक्त का थक्का जो होता है वो नहीं बनता। जैसे खून आपका बह रहा है तो काफ़ी देर तक बहता रहेगा, वो बंद नहीं होगा अगर आपके शरीर में विटामिन के की कमी है। विटामिन डी की कमी से सूखा रोग होता है, बच्चों में रिकेट्स होता है और बड़े जो हमारे होते हैं वयस्क होते हैं उसमें ऑस्टियोमलेशिया नामक रोग होता है। तो ये हमारे विटामिन डी से सूखा रोग होता है, इसका रासायनिक नाम होता है कैल्सीफेरॉल, ठीक है। विटामिन ए की कमी से रतौंधी नामक रोग होता है, इसका रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल। इससे क्या होता है, अगर इसकी कमी हो गई तो आपको रात में दिखाई नहीं पड़ेगा। तो स्कर्वी नामक किस कारण से होता है, तो इसका बी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। बारह नंबर क्वेश्चन है, इसमें से कौन सा डेयरी उत्पाद नहीं है? मलाई, खोया, गुड़, पनीर। देखिए डेयरी उत्पाद से मतलब है कि जो दूध से बनी हुई सामग्री नहीं है उसको आपको बताना है। मलाई तो दूध से ही निकलती है, खोया भी दूध से बनता है, पनीर भी दूध से बनता है। गुड़ जो है ये डेयरी मतलब दूध से नहीं बनता है, गुड़ जो है गन्ने से बनता है, इसलिए कौन सा नहीं है, तो सी वाला ऑप्शन इसका सही ऑप्शन होगा। तेरह नंबर क्वेश्चन है, पवन परागित पौधों के परागकण कैसे होते हैं? आपने देखा होगा पवन के माध्यम से परागकण जो होते हैं उड़ करके दूसरे पौधे में पड़ते हैं, जिससे क्या होता है पौधे की श्रेणी आगे बढ़ती है।
तो पवन से जो उड़ा करके परागकण ले जाएगा वो कैसे होने चाहिए? वो हल्के होने चाहिए और स्पंजी होने चाहिए। हल्के होंगे तभी तो उड़ा करके ले जाएगा। स्पंजी का मतलब होता है कि हल्के और पानी को सोखने वाले। जब उड़ा करके ले जाएगा, थोड़ा से पानी की बूंद उसमें गिरेगी तो जा करके चपक जाएगा उस पेड़ में, और पेड़ में चपक जाएगा तो उससे निषेचन क्रिया आगे बढ़ेगी। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही होगा? इसका डी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। देखिए, भारी हो नहीं सकता, अगर भारी होगा तो वो पवन द्वारा उड़ करके नहीं जाएगा। चिपचिपा होगा तब भी वो छोड़ेगा नहीं। स्पंजी और भारी तो भारी तो होना ही नहीं चाहिए, इसलिए सही ऑप्शन कौन सा होगा? डी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। चौदह नंबर क्वेश्चन है, घरेलू वायरिंग परिपथ कैसे जोड़े जाते हैं? आपके घर की जो वायरिंग होती है वो किस तरह से जोड़ी जाती है? इसका सही ऑप्शन होगा समांतर क्रम में जोड़ी जाती है। देखिए समांतर क्रम में क्या होता है, जैसे यहाँ पर ए हो गया और यहाँ पर बी हो गए, दो पॉइंट हो गए, इससे हमने एक बल्ब को जोड़ दिया इस प्रकार से, ठीक है। दूसरा बल्ब भी इस प्रकार से जोड़ दिया और तीसरा बल्ब भी हमने इस प्रकार से जोड़ दिया और इसको कहीं पर अटैच कर दिया। अब यहाँ पर से समांतर क्रम में आप इसी प्रकार से जोड़ते हैं। अगर यहाँ पर एक बल्ब आपका फ्यूज हो जाता है तो ये दोनों जो बल्ब हैं आपके जलते रहेंगे। ये समांतर क्रम की खास विशेषता होती है। अगर कोई भी यहाँ पर फॉल्ट आ जाता है तो आपके घर की पूरी लाइट जो होती है उसमें फॉल्ट नहीं आता है। जबकि श्रेणी क्रम में अगर आपने सारे बल्बों को जोड़ दिया और एक बल्ब आपका फ्यूज हो गया तो सारे बल्ब एक साथ नहीं जलेंगे। इसलिए घरेलू वायरिंग में आपका समांतर क्रम में जोड़ने का प्रयास किया जाता है। कौन सा ऑप्शन सही होगा? बी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, चंद्रमा पर एक वस्तु का भार पृथ्वी पर इसके भार का कितने गुना होता है? देखिए भार और द्रव्यमान को आप लोग ध्यान में रखिएगा। द्रव्यमान किसी भी वस्तु का कुछ भी नहीं चेंज होता है, ठीक है। जैसे पृथ्वी पर 60 केजी का उसका द्रव्यमान है तो चंद्रमा पर भी 60 केजी का ही होगा, ठीक है। मास की बात करें तो मंगल पर भी वही होगा, लेकिन भार जो होता है वो चेंज हो जाता है। कोई ग्रेविटी चेंज होगी तो भार भी चेंज होगा। भार जो होता है वो एमजी के बराबर होता है, तो ग्रेविटी चेंज होगी तो भार भी चेंज होगा। और चंद्रमा पर कितना हो जाता है, अगर यहाँ पर आप 60 न्यूटन के हैं, भार जो होता है हमेशा न्यूटन में होता है, अगर यहाँ पर आप 60 न्यूटन के हैं तो चंद्रमा पर वन बाई सिक्स हो जाएगा, मतलब कि आप 10 न्यूटन के वहाँ पर जाकर के हो जाएंगे। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? वन बाई सिक्स होता है। चंद्रमा पर अगर आप जाएंगे तो पृथ्वी के भार की तुलना में आप वन बाई सिक्स हो जाएंगे। सोलह नंबर क्वेश्चन है, कार्क की कोशिकाओं में उनकी भित्तियों में कौन सा नामक पदार्थ या रसायन पाया जाता है? उन्हें गैसों और पानी से बचाने के लिए कौन सा पदार्थ जो कार्क होता है वो हर पेड़ में होता है? जो छाल के रूप में आप जानते हैं, तो छाल जो होती है वो सुबेरिन से बनी होती है। सुबेरिन क्या करता है, जो पौधे में गैस और पानी का जब अटैक होता है, आक्रमण होता है किसी भी प्रकार से, तो पेड़ को सुरक्षित रखती है। तो इनकी कोशिकाओं में क्या होता है, सुबेरिन नामक एक पदार्थ होता है जिससे पेड़ों को गैस और पानी से सुरक्षित रखती है। तो कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा? पहला वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, एक संतुलित रासायनिक अपक्रिया निम्नलिखित में से किसके अतिरिक्त अन्य सभी की व्याख्या करती है? मतलब जो आपकी एक संतुलित रिएक्शन होती है, बैलेंस इक्वेशन होती है, वो इनमें से कौन सा एक ऑप्शन है जिसकी व्याख्या नहीं करती है? जैसे कि हम आपको एक रिएक्शन बताते हैं, जैसे आप क्रिया करा दीजिए N two plus H two की, तो यहाँ पर से क्या बन जाएगा, अमोनिया बन जाता है, ठीक है। तो इसको बराबर करना स्टार्ट करिए। यहाँ पर देखिए एन मतलब नाइट्रोजन के दो परमाणु हैं, तो यहाँ पर दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए। अगर आपने यहाँ पर दो से मल्टीप्लाई कर दिया तो हाइड्रोजन कितने हो गए, दो तीन छः हो गए। अगर छः हो गए तो यहाँ पर आप तीन से मल्टीप्लाई कर दीजिए। अब ऑप्शन के बारे में आप जानिए, यह अभिकारक और उत्पादों के अणुओं को अभिक्रिया प्रदान करता है। जो इधर के, इधर तीर के इस तरफ के होते हैं उसको हम लोग कहते हैं लेफ्ट साइड वालों को क्या कहते हैं, अभिकारक कहते हैं। जो इधर बनता है राइट साइड की ओर उसे हम लोग उत्पाद कहते हैं। तो ये अभिकारक और उत्पादों के अणुओं की अपक्रिया प्रदान करता है, बिल्कुल सही है। अब दूसरा पढ़िए, यह चिन्हों और सूत्रों के माध्यम से अभिकारकों और उत्पादों के बारे में जानकारी देता है, बिल्कुल सही। जो इस तरह बनता है चिन्ह अगर आप लगा दिए यहाँ पर तो अभिकारक उत्पाद के बारे में जानकारी दे, ये भी सही है। लास्ट वाले ऑप्शन को पढ़िए, यह अभिकारक और उत्पादों के सापेक्ष द्रव्यमानों को दर्शाता है। तो यहाँ पर द्रव्यमान भी हम लोग को बराबर करना पड़ता है। इक्वेशन जो है संतुलित की बात किया है, संतुलित आप कैसे करेंगे, जब यहाँ पर तीन करेंगे यहाँ पर दो करेंगे तब जा करके ये संतुलित होगी। तो लास्ट वाले भी दर्शा रहा है। तीसरे वाला ऑप्शन जो है यह परमाणुओं और अणुओं की संरचना को दर्शाता है, ये ऑप्शन गलत है। तो यही वाला ऑप्शन जो गलत होगा, बाकी तीनों सही होंगे। तो कौन सा ऑप्शन की ओर आप जाएंगे, तीसरे के अतिरिक्त अन्य सारे कथन आपको सही लगने चाहिए। अठारह नंबर क्वेश्चन है, सतह पर रखे एक पिंड द्वारा लगाया गया प्रणोद किसके बराबर होता है? देखिए प्रणोद को इंग्लिश में कहते हैं थ्रस्ट, ठीक है, और ये हमेशा क्या होता है, लंबवत ही लगता है। तो ये किसके बराबर होता है, पिंड के भार के बराबर होता है। जितना पिंड का भार होता है उतना ही प्रणोद जो होता है वो लंबवत लगता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, प्रणोद एक प्रकार का बल होता है, ठीक है। तो इसका सही ऑप्शन तीसरा वाला ऑप्शन। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, किसका गलनांक बिंदु बहुत ही कम होता है? रूबिडियम, सीजियम, सोडियम और पोटेशियम, ये चार ऑप्शन आपको दी गए। आप लोग आवर्त सारणी में जाकर के देखेंगे तो ये चारों तत्व जो आपको दिख रहे हैं ये सारे के सारे आपके पहले वर्ग के तत्व हैं। तो पहले वर्ग में कौन कौन से तत्व होते हैं आपने याद किया होगा, हलीना करे रब से फरियाद, तो hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium और फ्रांसियम। तो पहले वर्ग की विशेषता होती है कि अगर आप नीचे की ओर आएंगे तो बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट, तो यहाँ पर आप गलनांक बिंदु पूछा है ना, तो मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट नीचे की ओर आने पर डिक्रीज हो जाते हैं। तो सबसे कम किसका होगा? जो सबसे नीचे होगा वर्ग में उसी का सबसे कम होगा। तो सबसे नीचे कौन सा? यहाँ पर चारों ऑप्शन में आपको सीजियम नजर आ रहा है, तो सीजियम जो होगा उसका गलनांक बिंदु तो बहुत ही कम होगा। बाकी आप रूबिडियम, सोडियम, पोटेशियम को देख रहे हैं, ये तो सीजियम से ऊपर है, तो इसलिए इनका गलनांक बिंदु ज़्यादा होगा और सीजियम का कम होगा। तो कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन आपको लग रहा है? दूसरा वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित के जोड़े आपको बनाने हैं। ए बी सी डी आपको ऊपर चार दिए गए हैं, नीचे आपको चार दिए गए, इनका मिलान करना है। ए के साथ में आप किसका मिलान करेंगे? ध्यान से पढ़िए। देखिए, तत्वों के लिए प्रतीकों के तौर पर सबसे पहले इस्तेमाल किसने किया था? तो डाल्टन ने किया था। तो पहले को आप दूसरे से मिला दीजिए। इसके बाद सोडियम का लैटिन नाम जो होता है, सोडियम को हम लोग आप देखते होंगे एन ए से लिखते हैं, एस ओ से नहीं लिखते हैं। सोडियम तो स्टार्ट होता है एस ओ से, लेकिन हम लोग लिखते हैं एन ए से। एन ए से इसलिए लिखते हैं कि सोडियम जो है वो लैटिन नाम है, और लैटिन नाम किससे बना है? सोडियम बना है नाइट्रियम से। तो इसको आप लोग चौथे से मिला देंगे। और पोटेशियम को आप लोग जानते हैं पी से हम लोग नहीं लिखते हैं, हम लोग पोटेशियम को के से लिखते हैं। तो के से इसलिए लिखते हैं कि इसका नाम जो है लैटिन भाषा से लिया गया है, जो कि कैलियम होता है, इसलिए हम लोग इसे कैसे लिखते हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसका? तीसरा यहाँ मिला दीजिए, ऊपर वाले के चौथा या तीसरा। और यहाँ पर आयन में परमाणुओं की संख्या आपको देखनी है, तो पी एक हो गया, पी के एक परमाणु हैं और ऑक्सीजन के चार हैं, तो मिलाकर के पाँच हो गए, तो पाँच इसमें परमाणुओं की संख्या है। तो डी वाले को पहले से मिला दीजिए। तो इस हिसाब से कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा? दूसरा वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में मदद करने के लिए हरी पत्तियों में कौन सा पदार्थ मौजूद होता है? ये सारे क्वेश्चन जो आपको करा रहा हूँ पिछले सालों में रेलवे द्वारा पूछे गए क्वेश्चन हैं। तो प्रकाश संश्लेषण जो होता है वो क्लोरोफिल के कारण ही होता है। तो हरी पत्तियों में कौन सा पदार्थ मौजूद होता है? तो क्लोरोफिल होता है। तो क्लोरोफिल के अंदर कौन सी धातु पाई जाती है ये आप लोग कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। जितने भी लोग को आता हो बताइएगा क्लोरोफिल के अंदर कौन सी धातु पाई जाती है। इसका सही ऑप्शन होगा डी वाला ऑप्शन। बाईस नंबर क्वेश्चन है, सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड पर एक बंद बर्तन में सामान्य भार के हीलियम, मीथेन, सल्फर डाइऑक्साइड को रखा गया है, जो कि 210 mm का दबाव डालते हैं। तो यहाँ पर आपको इसके आंशिक दबाव P1, P2, P3 भी दे रखे हैं, तो कौन सा विकल्प आपको सही लग रहा है? तो देखिए यहाँ पर डाल्टन के आंशिक दाब का नियम लगता है, P बराबर होता है P1, P2, P3। लेकिन आपसे पूछा है इनमें से अधिक कौन है कम कौन है, इसके लिए आपको सबसे पहले इनका अणुभार निकालना होगा। हीलियम का कितना होता है? चार होता है, सी एच फोर मीथेन कितना होता है? बारह चार सोलह होता है। एस ओ टू कितना होगा? बत्तीस बत्तीस दूनी चौंसठ होगा, ठीक है। तो यहाँ पर से आपने निकाल लिया। अब आप देखिए यहाँ पर सामान्य भार की बात की है, जिसका अणुभार जितना ज़्यादा होगा उसका मोलों की संख्या उतनी ही कम होगी, क्योंकि भार में आप अणुभार का भाग देंगे तो मोलों की संख्या निकलेगी, तो जितना ज़्यादा उसका अणुभार होगा मोलों की संख्या उतनी कम होगी, और जितना कम उसका अणुभार होगा उतने मोलों की संख्या अधिक होगी। जिसके मोलों की संख्या अधिक होगी वो दबाव अधिक लगाएगा। इसलिए देखिए हाइड्रोजन हीलियम को माना था P1, तो P1 ज़्यादा होगा, उसके बाद P2 जो होगा वो उससे कम होगा, और P3 जो होगा वो सबसे कम होगा, क्योंकि इसका आप अणुभार देख रहे हैं ज़्यादा है तो ज़्यादा है तो मोलों की संख्या कम होगी, मोलों की संख्या कम होगी तो ये दबाव कम लगाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? P1, P2, P3 वाला ऑप्शन जो होगा वो सही ऑप्शन होगा, ठीक है। आप एग्जाम में जब जाएं तो इसका अणुभार निकाल लीजिएगा, और अणुभार जिसका ज़्यादा होगा उसका दाब कम होगा, ये आपको याद करके चलना होगा। तेईस नंबर क्वेश्चन है, किस तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इतना होगा? तो उस तत्व का आपको नाम बताना है। तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो होता है इस सबको जोड़ लीजिए, आठ दो दस, आठ दो दस मतलब बीस। तो बीस किसका परमाणु क्रमांक होता है? कैल्शियम का परमाणु क्रमांक जो होता है वो बीस होता है। जो परमाणु क्रमांक होता है उसी से आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को निकालते हैं। तो ये कौन सा तत्व होगा? कैल्शियम होगा। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, चलते समय फिसलने के जोखिम में कमी किसके कारण से होती है? अगर आप चल रहे हैं और आप फिसलने के कारण में कमी करना चाहते हैं तो घर्षण का क्या प्रभाव होगा? देखिए अगर आपके ज़मीन की सतह पर घर्षण बराबर होगा तो आप फिसलेंगे नहीं, तो घर्षण का धनात्मक प्रभाव, घर्षण जो होगा अगर ज़मीन पर होगा तो आप फिसलने से बचेंगे, इसलिए कौन सा ऑप्शन सही होगा? लास्ट वाला ऑप्शन सही होगा। अगर घर्षण ऋणात्मक होगा तो आप फिसल जाएंगे, क्योंकि घर्षण जो है हमेशा पॉजिटिव में होना चाहिए ज़मीन पर आपको चलने के लिए। डी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। नेक्स्ट देखिए हमारा क्वेश्चन है, डीएनए का वह कौन सा भाग है जो एक प्रोटीन की जानकारी प्रदान करता है, उसे क्या कहा जाता है? तो डीएनए के आपको भाग की बात करना है, सही भाग होगा जीन। देखिए डीएनए में जीन होता है जो हमारी अनुवांशिक प्रवृत्ति को आगे पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़ाता है। ये किसका काम होता है? जीन का ही काम होता है। जैसे आपके पिताजी के गुण जो होते हैं आपके अंदर आते हैं, आपके बाबा के गुण जो होते हैं आपके अंदर आ सकते हैं, तो किसके कारण आते हैं? जीन जो होते हैं वो अनुवांशिक गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी की ओर ले जाते हैं और ये प्रोटीन की जानकारी भी देते हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? दूसरा वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा हृदय की समस्या का निदान करने में मदद करता है? ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। तो हृदय की समस्या के लिए आप ईसीजी टेस्ट कराते हैं। ईसीजी क्या होता है? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, ठीक है, कार्डियो जहाँ पर भी आएगा वो हृदय संबंधित होगा। ईईजी का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रो ये मस्तिष्क संबंधी बीमारियों में इसकी जांच की जाती है। बीसीजी क्या होता है? बीसीजी का टीका लगता है टीबी से बचाव के लिए, बीसीजी का टीका लगता है। इसका फुल फॉर्म होता है बैसिलस कालमेटे ग्यूरिन, ठीक है। और ईसीटी क्या होता है? ईसीटी का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रो कन्वल्सिव थेरेपी। ये कब की जाती है? जब मेंटल डिसऑर्डर हो जाता है मस्तिष्क में, तब यहाँ पर इलेक्ट्रिक शॉक दिए जाते हैं ईसीटी के तहत, ठीक है। तो ये ईईजी और आपके ईसीटी जो हैं ये दोनों मस्तिष्क संबंधी हैं, ईसीजी हृदय संबंधित है और बीसीजी होता है वो टीबी से बचाव के लिए बीसीजी का टीका आपको बचपन में लगता रहा होगा, आपने सुना होगा। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है एजी पर। एजी मतलब कि सिल्वर अर्जेंटम पर किसकी कोटिंग जो है संक्षारण का एक उदाहरण है। जो चांदी काफ़ी पुरानी हो जाती है तो चांदी में क्या होता है, आपने देखा होगा काली कलर की कोटिंग हो जाती है। तो चांदी में एजी जो होती है वायुमंडल में सल्फर से क्रिया कर लेती है तो ये ए जी टू एस बना लेती है। इसका कलर क्या होता है? ब्लैक कलर का होता है। तो चांदी धीरे धीरे काली पड़ना स्टार्ट हो जाती है। किसके कारण से? हवा से क्रिया कारण, जिसमें सल्फर होता है हवा में, तो उससे क्रिया करके चांदी काली पड़ना स्टार्ट हो जाती है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, अनंत पर एक वास्तविक उल्टा और अत्यधिक बड़ी छवि प्राप्त करने के लिए किसी वस्तु को अवतल दर्पण के सामने कहाँ पर रखना चाहिए? देखिए अनंत पर आपको प्राप्त करना है तो अवतल दर्पण बना लीजिए इस प्रकार से, एक तरफ कालिक पोत दीजिए, दर्पण की बात की है तो ये मुख्य अक्ष हो गया, यहाँ पर फोकस हो जाएगा और यहाँ पर वक्रता केंद्र हो जाएगा। तो अगर आपको अनंत पर बनाना है तो अनंत पर बनाने के लिए आपको फोकस में वस्तु को रखना होगा। जब देखिए अनंत अनंत पर कोई वस्तु होती है तो उसका फोकस से बनता है प्रतिबिंब। अगर फोकस में आप वस्तु को रखेंगे तो उसका अनंत पर बनेगा। तो पहली किरण फोकस से निकलेगी, दूसरी वक्रता केंद्र से निकलेगी, तो इधर बन, कहीं जाकर के बनेगा। और कैसा बनेगा? उल्टा बनेगा, उल्टा बनेगा, अत्यधिक बड़ा बनेगा और वास्तविक बनेगा। अगर दर्पण के इस साइड बन रहा है तो वास्तविक होगा, अगर दर्पण के इस तरफ पड़ेगा राइट हैंड साइड में तो आपका आभासी होगा। तो ये तीनों ही आपके ऑप्शन सही होंगे। अगर आप वस्तु को कहाँ पर रखते हैं? फोकस पर रखते हैं। फोकस पर रखेंगे तो अनंत पर बनेगा और अनंत पर रखेंगे फोकस बनेगा। ये बात आपको ध्यान रखनी होगी अगर आप सवाल को सही करना चाहते हैं तो। कौन सा ऑप्शन सही होगा? पहला वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, साढ़े बारह के जी की एक वस्तु को भूमि से एक निश्चित ऊंचाई पर रखा गया है। यदि वस्तु की स्थिति ऊर्जा इतनी हो तो भूमि से वस्तु की ऊंचाई आपको ज्ञात करनी है। देखिए यहाँ पर बात की गई है पोटेंशियल एनर्जी की, तो पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला क्या होता है? पीई बराबर होता है एम जी एच। इसी वीडियो में ऊपर चर्चा कर चुके हैं। तो आपको इसी ऊर्जा दे रखी है, कितनी दे रखी है? आठ सौ सत्तासी पॉइंट फाइव दे रखी है। एम मतलब कि मास आपको दे रखा है साढ़े बारह के जी, और ग्रेविटी आपको दे रखी है दस, तो आपको हाइट निकालनी है। तो इससे आप क्या करिए, डिवाइड कर दीजिए दोनों से, हाइट आपकी आ जाएगी पाँच दशमलव पाँच मीटर। तो कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा? डी वाला ऑप्शन जो है वो सही ऑप्शन होगा। आज का देखिए तीस नंबर क्वेश्चन होगा, आज का लास्ट क्वेश्चन होगा, डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के अनुसार कौन से वक्तव्य सही हैं? ये चार ऑप्शन आपको दी गए हैं। देखिए अगर आपने डाल्टन का परमाणु सिद्धांत अच्छे से पढ़ा होगा तो आप इन चार ऑप्शन में से जान जाएंगे कौन से ऑप्शन आपको सही लग रहे हैं। इसका पहला ऑप्शन और डी वाला ऑप्शन ये दोनों सही हैं। डाल्टन ने बताया था समान तत्व के परमाणुओं का परमाणु द्रव्यमान, आकार और रासायनिक गुण समान होते हैं। दूसरा बताया था परमाणु पदार्थ के अंतिम अविभाज्य कण हैं, तो दोनों बातें बताई थी, तो ए और डी जो ऑप्शन होंगे वो सही ऑप्शन होंगे। जब आप पूरा नियम पढ़ेंगे तो ये दो ही ऑप्शन आपको सही नजर आएंगे। तो यहाँ तक हमारे तीस क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं और ये हमारा चौथा पार्ट था। इसके पहले हमने आपको तीन पार्ट कराए थे, उसके बाद ये सीरीज रुक गई थी और ये चौथा पार्ट आज आपको करा रहे हैं। तो इन तीस क्वेश्चन में से आप कितने क्वेश्चन को सही कर पाएँ, पूरी ईमानदारी के साथ आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर आपने इन तीस क्वेश्चन में से कम से कम पच्चीस क्वेश्चन तक करने का प्रयास किया है तो आपका स्कोर अच्छा समझा जाएगा। अगर आप पच्चीस से कम कर रहे हैं तो पच्चीस तक आने का प्रयास करिए ताकि आप ग्रुप डी का एग्जाम जो है वो अच्छे से निकाल सकें। क्योंकि ग्रुप डी के एग्जाम में लगभग बीस क्वेश्चन आपके साइंस से से पूछे जाएंगे, इसलिए साइंस तैयार करना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। अब देखिए दो क्वेश्चन आपके लिए छोड़े जा रहे हैं। ये दोनों क्वेश्चन देखिए, स्विच ऑन होने पर बल्ब कैसे जलता है, ये चार ऑप्शन में से आपको देखना है और अब बताना है कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है। ये हमारा पहला क्वेश्चन हो गया, इसको देख लीजिए आप लोग। इसके बाद एक क्वेश्चन देखिए और आपके लिए छोड़े जा रहे हैं, आप उन जीवों को किस जीव मंडल में रखेंगे या फिर किस किंगडम में रखेंगे जिनके केंद्रक मतलब न्यूक्लियस या कोशिकांग परिभाषित नहीं है। मोनेरा, कवक, प्रोटिस्टा, प्लांटी। आपने व्हिटकर महोदय के किंगडम पढ़ा होगा तो पांच किंगडम में बांटा था, मोनेरा, कवक, प्रोटिस्टा, प्लांटी। तो इस प्रकार से आपने देखा होगा कि किसमें कोशिकांग परिभाषित नहीं है, ये आपको बताना है। तो ये दो क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़े जा रहा हूँ और पांचवें पार्ट में स्टार्टिंग जो करेंगे इन्हीं दोनों प्रश्नों से करेंगे ताकि आपके स्पष्ट हो जाए। अगर आपको उत्तर देखना होगा तो कमेंट बॉक्स में देख लीजिएगा। पीडीएफ में आपको जल्दी इसकी telegram channel पर एक दो दिन में भेज दूंगा, वहाँ पर से आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, उसमें सारे ऑप्शन जो होंगे वो लगे हुए होंगे। ठीक है, तो आप लोग तैयारी इस प्रकार से करते रहिए। अगर आप लोग इसका नेक्स्ट पार्ट चाहते हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कहिएगा, हम इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखेंगे। एक दो दिन के अंतराल में आपको साइंस स्पेशल की सीरीज़ चलाने का प्रयास करेंगे ताकि आपके रेलवे ग्रुप डी तक साइंस जो है और अच्छे से कंप्लीट हो जाए। इसके पहले भी हमने आपको साइंस स्पेशल के लगभग 28 से 29 वीडियो कराए हुए थे, वो भी आपके पुराने पड़े होंगे, अब नए ढंग से करा रहे हैं। ये चौथा वीडियो है नए ढंग से, तो आप इनको भी करने का प्रयास करिए, इनसे आपको ढेर सारे प्रश्न जो हैं वो नए नए देखने को मिलेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद। किसी प्रश्न में डाउट हो, किसी उत्तर में आपको डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं।